Hello crushers, welcome to day nine. आज हम पढ़ने वाले हैं center of mass, पूरा का पूरा इसी सिंगल वीडियो में। कैसे स्टार्ट करेंगे? स्टार्ट करेंगे एकदम बेसिक से, तो center of mass के एकदम बेसिक से। उसके बाद हम देखेंगे कुछ रिडक्शन टेक्निक सीख लेंगे कि कॉम्प्लिकेटेड सी ज्योमेट्री है तो उसको छोटे सिंपलर बिट्स में किस तरीके से तोड़ के प्रॉब्लम को हम जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। फिर हम देखेंगे कुछ हमारी जो कॉमन सिमेट्रिकल ऑब्जेक्ट्स हैं उनके center of mass किस तरीके से हो सकते हैं और उसको अगर हम काट दें तो नेगेटिव मास का कॉन्सेप्ट क्या होता है, वहाँ पर हम ये चीज़ भी देख लेंगे। फिर हम देखेंगे motion of centre of mass. जब हमारा center of mass चलता है इसका एक बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट आता है जो बहुत जगह डायरेक्टली यूज़ होता है, वो है कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। उसके भी क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। उसके बाद आ जाएंगे हम recoil velocity, या फिर वो इंसान एक उसके ऊपर से कैरेज के ऊपर कूदता है या उसके ऊपर से नीचे कूद जाता है, सेम कॉन्सेप्ट वहाँ पर यूज़ होता है। उसके बाद हम आ जाते हैं explosion में किस तरीके से काइनेटिक एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट होती है, एक लाइन में आंसर निकालना हम सीखेंगे। उसके बाद लास्ट में आ जाएंगे, हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है कि center of mass के रेफरेंस फ्रेम से काइनेटिक एनर्जी को किस तरीके से लिखा जा सकता है और बड़ी बड़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स को सिंगल लाइन में सॉल्व किया जा सकता है। ये सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में हम करने वाले हैं। मेरा नाम vikrant kirar है और अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Center of mass क्या होता है? Centre of mass, centre of mass of a system is the point that behaves as if the whole mass of the system is concentrated at it and all external forces are acting on it. तो जैसे हमारे पास ये एक इस तरीके से ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर मैं यहाँ भी फोर्स लगा सकता हूँ, यहाँ भी फोर्स लगा सकता हूँ, यहाँ भी फोर्स लगा सकता हूँ। इन सभी फोर्सेस को आप इस तरीके से अज्यूम कर सकते हो, इसका जहाँ भी center of mass रहा होगा उस पर वो तीनों के तीनों फोर्सेज लग रहे हैं और centre of mass actually body के मोशन को रिप्रेजेंट करता है। तो सारे के सारे फोर्सेज वहाँ पर लग रहे हैं, आप ऐसा अज्यूम कर सकते हो। और centre of mass can be inside और आउटसाइड ऑफ द बॉडी. यहाँ पे देखते हैं हम center of mass actually इसके नीचे यहाँ कहीं होता है, इसीलिए स्टेबिलिटी से वो उड़ता रहता है। Centre of mass is independent of the state of the body. अभी बॉडी मूव कर रही हो या रेस्ट कर रही हो, center of mass सिर्फ ज्योमेट्री और उसके मास डिस्ट्रीब्यूशन पे डिपेंड करता है। बॉडी चल रही है या रुकी हुई है उससे center of mass को कोई लेना देना नहीं है। And centre of mass represents the motion of the body. जैसे यहाँ पर ये इस तरीके से घूमती फिरती हुई सी जा रही है, लेकिन हम जानते हैं कि किसी भी ऑब्जेक्ट को जब हम हवा में फेंकते हैं तो वो एक पैराबोलिक पाथ लेती है, प्रोजेक्टाइल मोशन करती है। तो वो कौन सा पॉइंट है जो इस तरीके से पैराबोलिक मोशन कर रहा है? डेफिनेटली इसकी जो ये टॉप पॉइंट है वो तो नहीं कर रही है, वो तो हमें देखो इस तरीके से कुछ जाती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन इसका जो center of mass होगा वो पैराबोलिक मोशन कर रहा होगा, यानी centre of mass represent the motion of the body. अच्छा, हम नेक्स्ट चैप्टर में ये चीज़ पढ़ने वाले हैं कि अगर कोई बॉडी फ्री टू रोटेट होगी और उसके ऊपर टॉर्क लगेगा तो वो रोटेट करने लगती है और it rotates about its centre of mass. तो बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं, पर कैलकुलेशंस center of mass की किस तरीके से होती है तो एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हैं। हमारे पास मान लो कुछ इस तरीके से पॉइंट है, मान लो यहाँ पर है एम वन, यहाँ पर है एम टू, यहाँ पर है एम थ्री।
और हमारे पास ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, एक्स है, वाई है, हो सकता है ये थ्री डायमेंशनल हमारे पास सिस्टम हो तो थ्री डायमेंशनल में हमारे पास जेड भी आ जाएगा। हमारे पास ये पोजीशन वेक्टर आ जाता है, ये हो गया मान लो आर वन, इसकी पोजीशन हो जाएगी, इसको हम बोल देंगे आर टू और इसको बोल देंगे दिस इज आर थ्री. तो मैं लिख सकता हूँ हमारा position vector of centre of mass R C M will be equal to, ये हो जाता है M one R one plus M two R two plus M three R three. और अगर आपके पास और भी बॉडीज़ हैं तो इसी तरीके से ऐड करते चलना। डिवाइड करेंगे हम इसको M one plus M two plus M three से, और भी मास है तो सारे के सारे ऐड करते चलना। अच्छा, यहाँ पे हमें वेक्टर मिलने वाली है, तो ये भी जो ऐड हुए थे ये सारे के सारे वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं हमारे पास इस तरफ। इस तरीके से हमारे पास बेसिक सा फॉर्मूला आ जाता है। अच्छा, ये तो हमने वेक्टर की फॉर्म में लिखा। अगर मुझसे कोई पूछे कि इसका एक्स कंपोनेंट जस्ट बता दो, center of mass का सिर्फ एक्स कंपोनेंट बता दो, तो यहाँ पर भी हम एक्स कंपोनेंट और यहाँ पर भी एक्स कंपोनेंट यानी आई कैप वाली सारी टर्म्स को देख लेंगे। तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है X centre of mass is equal to M one X one plus M two X two plus जितने भी हैं ऐड करते जाओ, डिवाइड कर दो इसको M one plus M two plus जितने भी हैं उनको इस तरीके से ऐड करते जाओ। तो इसी को लिखने का और भी तरीका होता है। इसको आप क्या लिख सकते हो, summation of M I X I, sorry ऊपर हमने आर लिखा था ना, M I R I vector divided by summation of M. Similarly इसको आप लिख सकते हो this is equal to summation of M I X I divided by summation of M I. ये डिवाइड पूरे में आएगा इस तरीके से। ये आ जाता है हमारे पास एक्स center of mass का फॉर्मूला, ये position vector of centre of mass. तो इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन कर लेते हैं, एक नहीं एक्चुअली दो क्वेश्चन कर लेते हैं। Three point particles of masses 1 kilogram, 1.5 and 2.5 are placed at three corners of a right angle triangle of side 4, 3 and 5 as shown. The center of mass of the system is at a point. तो अब यहाँ पे हमें बताना है center of mass कहाँ है। तो center of mass आप डायरेक्टली नहीं कैलकुलेट कर सकते, आपको ज़रूरत पड़ेगी एक कोऑर्डिनेट सिस्टम की। तो आप एक काम करो, ये जो हमारा पॉइंट है इसी को मान लो यार दिस इज़ ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, और ये बन जाएगा हमारा इस तरीके से एक्स एक्सिस, इसको आप बना लो इस तरीके से वाई एक्सिस, ठीक है। अब आपको बताना है किस तरीके से आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा सकते हो। देखो एक्स center of mass की जो वैल्यू हो जाएगी वो आ जाएगी एम वन एक्स वन, है ना। यहाँ पर आप करो एम वन, इसको ले लेता हूँ एम वन, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है ज़ीरो, इसकी वैल्यू आ जाती है one into zero plus M two X two कर देंगे तो वन पॉइंट फाइव इंटू इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना हो जाता है थ्री, तो ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव इंटू थ्री, और सिमिलरली ये वाला जो है इसको ऐड कर लोगे तो हो जाएगा इस मास को देखो, इस मास का एक्स कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, तो ये एक्स एक्सिस था तो इसका भी एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो है, इसको भी हम कैसे लिखेंगे, प्लस, तो अब लिख ही चुके थे, प्लस हो गया है टू पॉइंट फाइव इंटू ज़ीरो। इसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा टोटल मास से, one plus one point five plus two point five. तो ऊपर हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाती है वन पॉइंट फाइव इंटू थ्री यानी कि फोर पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाय नीचे आ जाता है हमारे पास फाइव, तो इसकी वैल्यू आ जाती है पॉइंट नाइन सेंटीमीटर। इसका मतलब हमारा एक्स कोऑर्डिनेट पॉइंट नाइन सेंटीमीटर के आसपास आएगा। अगर ये था वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर तो यहाँ कहीं होगा हमारा पॉइंट नाइन, तो हमारा center of mass इस लाइन पर कहीं होगा, क्योंकि इस लाइन के सभी पॉइंट्स पर हमारे पास एक्स की वैल्यू कितनी आ जाती है पॉइंट नाइन। सिमिलरली आप यहाँ पर वाई center of mass भी पता कर सकते हो, वाई सी एम, लेकिन उसको पता करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो सारे ऑप्शन में वन किलोग्राम के मास से रेफरेंस मांगा है, तो वन किलोग्राम वाले से हमें पता है कि centre of mass point nine centimetre right में है, तो हमारे पास ऐसा एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी को हम डायरेक्टली यहाँ पर अभी मार्क कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हम Y centre of mass calculate कर लेंगे। तो इस मास का वाई कोऑर्डिनेट कितना है, ज़ीरो, तो उसकी वैल्यू आ जाती है वन इंटू ज़ीरो प्लस इस वाले मास का वाई कोऑर्डिनेट कितना है, वो भी है ज़ीरो, तो वजह आएगा one point five into zero plus इस वाले मास का वाई कोऑर्डिनेट कितना है, वो है फोर, तो यह आ जाता है two point five into four, divide करो टोटल मास से, वह है one plus one point five plus two point five which is equal to two point five into four divided by five, इसकी वैल्यू आ जाती है टू सेंटीमीटर। वाई में हमारे पास टू सेंटीमीटर पे होगा। अच्छा देखो ये लाइन टोटल फोर थी, तो यहाँ कहीं पे हमारे पास इस लाइन पे सब जगह वाई की वैल्यू टू है, तो हमें पता चल जाता है हमारा center of mass कहीं ऐसे आ रहा होगा। एक्चुअली यहाँ तो नहीं आएगा, यहाँ पे कहीं आने वाला है वो। अभी मैं डायग्राम थोड़ा गलत बन गया, इन दोनों के सेंटर में नहीं हो सकता क्योंकि ये मास थोड़ा अपनी तरफ तो खींचेगा उसे, इधर कहीं हमारा center of mass आएगा। डायग्राम पे मत जाओ, भावनाओं को समझो। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Two particles of mass 1 kilogram and 3 kilogram have positions vector इतना। The position vector of center mass of the system is. तो अब ये तो डायरेक्टली फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ गया हमारे पास। center of mass के जो पोजीशन वेक्टर होते हैं वो क्या होते हैं, M one R one vector plus M two R two vector plus और भी हैं तो ऐड करते जाओ, divided by M one plus M two plus और भी हैं तो ऐड करते जाओ। बहुत ही सिंपल है, वीडियो को पॉज करो, गलती मत करना, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। देखो हमारे पास यहाँ पर वैल्यू आ जाती है एम वन, एम वन की वैल्यू है वन किलोग्राम, तो वन इंटू उसका पोजीशन वेक्टर कितना है टू आई कैप, ये जाता है two I cap plus three J cap plus four K cap, और यह जाएगा प्लस एम टू की वैल्यू कितनी है थ्री किलोग्राम, तो लिख दो थ्री मल्टीप्लाइड बाय हमारे पास आ, उसका पोजीशन वेक्टर है minus two I cap plus three J cap minus four K cap, minus four K cap, यहाँ पर डिवाइड करेंगे किससे, M one plus M two. इसकी वैल्यू देखो क्या आ जाती है, आई कैप वाली टर्म बताओ पहले कितनी हो जाती है। आई कैप की कुछ टर्म्स आ जाएंगी हमारे पास, फिर हमारे पास कुछ जे कैप की टर्म आ जाएगी, फिर हमारे पास कुछ के कैप की टर्म आ जाएगी। डिवाइड हम उसको कर देंगे वन प्लस थ्री यानी कि फोर से। आई कैप वाली टर्म कितनी आई, two minus six, two minus six कितना हो जाता है, यहाँ जाता है टू माइनस सिक्स यानी कि माइनस फोर। जे कैप वाली टर्म कितनी हो गई, three plus three into three nine यानी कि ट्वेल्व, ये प्लस ट्वेल्व। और के कैप वाली टर्म कितनी आ जाएगी, ये जाता है four K cap minus four into three twelve होता है ना, माइनस ट्वेल्व प्लस फोर, तो ये जाता है minus eight, minus eight K cap. तो यहाँ पर इसकी वैल्यू आ जाती है minus I cap plus three J cap minus two K cap, which is option number A. इतना सिंपल ये था। मान लो हमारे पास दो पार्टिकल हैं, इसका मास है एम वन, यहाँ पर है दूसरा पार्टिकल, इसका मास है एम टू। तो बताओ इन दोनों का जो center of mass होगा वो कहाँ पर होगा। पहली चीज़ तो हम देख करके ही बता सकते हैं, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली जो लाइन होगी उस पर ही कहीं center of mass होगा। हो सकता है यहाँ हो सकता है यहाँ हो सकता है यहाँ हो, हमें नहीं पता, डिपेंडिंग अपॉन इनका मास क्या है। तो ऐसे में अगर हमें नहीं पता है तो हम एक काम करते हैं कि यहाँ पे देखो कोई कोऑर्डिनेट सिस्टम भी हमारे पास नहीं है, तो एक काम करते हैं, हमारे पास जहाँ कहीं भी कोऑर्डिनेट center of mass होगा वहीं पे हम कोऑर्डिनेट सिस्टम का ओरिजिन ले लेंगे। तो लेट्स से यहाँ पर हमारा आ जाता है center of mass, और इसी को मैं बोल देता हूँ this is zero comma zero. अब यहाँ पर वाई डायरेक्शन में तो कुछ चीज़ है ही नहीं, तो सिर्फ अगर मैं एक्स डायरेक्शन के लिए कैलकुलेशन करूँ मेरे पास क्या आ जाता है, एक्स center of mass, उसकी वैल्यू ज़ीरो है, मुझे पहले ही पता है क्योंकि उसको तो हमने ले लिया ज़ीरो, वहाँ पे हमने ओरिजिन मान लिया है। अच्छा, यहाँ पर अगर टोटल डिस्टेंस था हमारे पास आर, और यहाँ पर मैं डिफाइन करने लगूँ तो ये वाली डिस्टेंस को मान लो मैं बोल देता हूँ this is R one and this is R two. तो अब मैं center of mass का यहाँ पे फॉर्मूला लगाऊंगा, तो देखो हमारे पास वैल्यू क्या जाएगी, zero is equal to M one into उसकी पोजीशन कितनी है, ये डायरेक्शन हमारे पास पॉजिटिव एक्स है तो ये जाता है माइनस में, है ना, तो M one into minus R one plus इसके लिए मैं कर दूंगा M two into R two, हो जाएगा M two into R two upon M one plus M two. यहाँ पर ये वाली टर्म इधर चली जाएगी, हमारे पास देखो सीधे सीधे आ जाएगा M one R one is equal to M two R two. इस चीज़ को बोला जाता है, क्या बोला जाता है, देखो अगर कोई भी चीज़ किसी डिस्टेंस पे होती है, जैसे मास एक डिस्टेंस पे है तो हम उसको बोलते हैं, अभी रोटेशन में हम पढ़ेंगे, it is moment of mass. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इसका भी कुछ मोमेंट ऑफ मास है M two into R two और इसका भी कुछ मोमेंट ऑफ मास है M one into R one, दोनों बराबर आ रहे हैं, दोनों बैलेंस है, तो इसको हम लिख देते हैं moment of mass is balanced at centre of. खाली बोलने की टर्म आ गई, कभी किसी को मन किया थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनाना है तो इस तरीके से वो बात बोली जा सकती है और आपके लिए कोई यहाँ पे फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। अच्छा चलो एक काम करते हैं, इसी को और थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं। यहाँ पर मैं देखना चाहता हूँ कि इनका जो रेशियो होता है वो किस रेशियो में डिवाइड होते हैं, है ना। यहाँ पर are to छोटा है, इसका मतलब क्या है, हमारे पास मास ये हैवी होगा। Are to छोटा है तो मैं लिख सकता हूँ एम वन छोटा होगा, आर वन बड़ा है यानी कि एम टू बड़ा है। तो यहाँ पे एक्चुअली आप देखोगे इससे मैं लिख भी सकता हूँ R one divided by R two will be equal to M two divided by M one. जो मास बड़ा होगा उसके ऑपोजिट साइड का हमारे पास ये जो डिस्टेंस होता है वो बड़ा आता है। दूसरी इक्वेशन हमारे पास एक और आ जाएगी, देखो ये तो एक पहली इक्वेशन बनाई थी, दूसरी इक्वेशन क्या है, R one plus R two is equal to total उन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है यानी कि आर। ये है हमारे पास दूसरी इक्वेशन। अब इन दोनों इक्वेशन का यूज़ करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। यहाँ से हमारे पास बेसिकली आ जाता है R one is equal to, देखो हमारे पास टोटल लेंथ जो है आर, उसी को इन दोनों के ऑपोजिट मास के रेशियो में डिवाइड कर देना है। यहाँ से आप इन दोनों को सॉल्व करोगे तो हमारे पास सीधे सीधे रिलेशन आ जाता है R one will be equal to M two upon M one plus M two, और हमारे पास are to की वैल्यू आ जाएगी, आर का एक फैक्टर होगा यहाँ नीचे M one plus M two तो होना ही है, और ऊपर क्या चीज़ आ जाएगी, क्योंकि are to है तो यहाँ पर एम वन आएगा। इस तरीके से हमारे पास दो रिजल्ट है, ये आप बहुत ज़्यादा यूज़ करके क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी सॉल्व कर सकते हो। तो ये चीज़ समझना हमेशा किस तरीके से रेशियो में डिवाइड होता है, आगे चलने पे हम देखेंगे काइनेटिक एनर्जी भी किसी तरीके से ऐसे ही रेशियोज़ में डिवाइड होती है, तो इस चीज़ों का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
Two particles of mass 5 kg and 10 kg respectively are attached to the two ends of a rigid rod of length 1 meter with negligible mass. The center of mass of the system is from the 5 kg particle is nearly at the distances. 5 kg वाले से हमें डिस्टेंस पूछा है, तो मान लो पहली बात तो ये समझो इसमें हैवी कौन सा है, हैवी है हमारे पास ये वाला, तो center of mass इनके सेंटर में ना आकर के थोड़ा सा इधर शिफ्ट हो चुका होगा, तो यहाँ पर आ जाता है हमारे पास center of mass. फील करने की बात है। उसके बाद क्या करना है आपको, ये जो वन मीटर है उसको आपको दो हिस्सों में बांट देना है। कौन कौन से हिस्से हैं, ये है आर वन, ये है R two. Directly formula based application है। आर वन की वैल्यू हो जाएगी M two upon M one plus M two times R. M two की वैल्यू कितनी है ten divided by M one plus M two, वो वाली वैल्यू कितनी है फिफ्टीन इंटू रेडियस की वैल्यू कितनी है वन मीटर, तो ये आ जाता है two by three metre which is also equal to metre से सेंटीमीटर में करोगे तो ये sixty six point six seven centimetre आ जाएगा। Option number B is our correct answer. इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। कई बार हमारे पास इस तरीके से सिमेट्रिकल सिचुएशंस हमें दे दी जाती हैं और इसका center of mass हमें निकालना होता है। अच्छा, इसको मैंने सिमेट्रिकल क्यों बोला? देखो यहाँ पे सारी की सारी जो साइड्स हैं बोल दिया जाएगा कि उनकी लेंथ है ए, और क्योंकि यहाँ पर हम एंगल भी देख सकते हैं सब सिक्सटी डिग्री सिक्सटी डिग्री, इसीलिए ये सारी की सारी वैल्यूज़ ए ए ए ए हमारे पास सारी लेंथ आ जाती है। फिर आप देखोगे ये टू एम है, ये यहाँ पर टू एम है, तो इन दोनों को मिला करके आप मान लो कि ये दोनों का जो center of mass होगा वो होगा यहाँ पर। तो आप इन दोनों मास को रिप्लेस कर सकते हो, इन दोनों को हटा दोगे और यहाँ पे बोल दोगे यहाँ पर हमारे पास मान लो फोर एम मास रखा हुआ है, है ना। ये दोनों जो मास हैं उनका इक्विवेलेंट उसके center of mass पे आप रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं ड्रॉ भी करना शुरू कर देता हूँ, इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा, इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा, और इन दोनों का जो center of mass है वो आ जाएगा यहाँ पर फोर एम। इसके बाद ये मास और ये मास है, सिमिलरली हम यहाँ पर इनको भी हटा सकते हैं, इसको हटा दो, इसको हटा दो और इसको रिड्यूस कर दो। बेसिकली हम जो कॉम्प्लिकेटेड सी प्रॉब्लम थी उसको सिंपल सोल्यूशन में लाते जा रहे हैं। फिर आप ये भी देख सकते हो यहाँ पर ये भी m है और ये भी m है, तो आप इन दोनों को भी हटा सकते हो। यहाँ से आप इन दोनों को हटा दो, इस मास को इस मास को हटा दो, इन दोनों को हटाओगे तो center of mass पे इन दोनों का, सिर्फ इन दोनों का जो center of mass है वो कहाँ जाएगा, इन दोनों के बीचों बीच। यहाँ पे आप अज्यूम कर सकते हो कि यहाँ पर टू एम रखा हुआ है। तो अब हमारे पास इस तरीके से यहाँ पर center of mass, अब सिर्फ इन तीन की कैलकुलेशन हमें करनी होगी, इतने सारों की कैलकुलेशन हमें नहीं करनी होगी। अच्छा, मैं अभी और इसको सिंप्लीफाई कर सकता हूँ, जैसे ये टू एम है, ये टू एम है, तो इन दोनों का center of mass इसके एग्जैक्टली बीच में यहाँ आएगा, यहाँ पर आप रख दो फोर एम। फिर हमारे पास यहाँ पर फोर एम है, यहाँ पर फोर एम है, इन दोनों के एग्जैक्टली बीच में यहाँ पर एट एम, यहाँ पर कहीं हमारा center of mass होने वाला है। इस तरीके से हम चीज़ें देख सकते हैं। लेकिन सवाल में क्या पूछा है उस पर हमें देखना पड़ेगा, ऐसे ही सब जगह मत करते जाना। लेट से हमारे पास ओरिजिन की वैल्यू थी This is zero comma zero. अगर ये हमें दे दिया है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, तो अब मैं एक्स सी एम बता सकता हूँ और मैं वाई सी एम भी बता सकता हूँ। वाई सी एम की वैल्यू तो, तो मुझे दिख रहा है, देखो अगर ये ज़ीरो कॉमा ज़ीरो पर है, सारे मासेस को तो हमने रिड्यूस करके अब यही तीन हमारे पास मास बचे हैं, सबका वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो है, तो वाई सी एम की वैल्यू तो आने वाली है ज़ीरो। एक्स सी एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसकी वैल्यू अगर ज़ीरो थी तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाती है ए बाई टू, है ना, क्योंकि ये एंगल है सिक्सटी डिग्री, ए का cos sixty A by two होता है। तो यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ जाएगी X C M is equal to four M into A by two plus two M और टू एम की इंटू ए, है ना, तो two M into A plus हमारे पास ये वाला टू एम है into three A by two, two M into three A by two. Divide कर दो आप इसको, टोटल मास जो है four M plus two M plus two M. अब आपको इसको सिंप्लीफाई करना है, यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाती है, ए सारे बाहर निकल आएंगे, एम सारे कैंसिल आउट हो जाते हैं, तो हमारे पास आता है four into A by two यानी two A plus two A plus three A divided by eight which is equal to four plus three कितना हो जाता है सेवन अपॉन एट ए। ये हमारा आंसर आता है। इस तरीके से आपको चीज़ें सॉल्व करनी होती हैं, रिड्यूस कर लो सिस्टम को सिंप्लीफाइड ज्योमेट्री के हिसाब से और सॉल्व करना शुरू कर दो। Three identical spheres, each of mass m, are placed at the corners of a right angle triangle with mutually perpendicular sides equal to 3m each. पहले हमें इसका यहाँ पर डायग्राम बनाना पड़ेगा। हमारे पास इस तरीके से एक राइट एंगल ट्रायंगल लो, ये बन गया, और इसकी ये साइड भी है थ्री मीटर, ये वाली साइड भी है थ्री मीटर, और यहाँ पर हमारे पास m मास रखा हुआ है, ये हो जाएगा m, ये मास भी हो जाएगा m, और ये मास भी हो जाएगा m। Right, alright, alright. Taking point of intersection of mutually perpendicular sides at origin, यहाँ पे हमारे पास यही origin भी हो जाता है, this is zero comma zero. The magnitude of position vector of center of mass of the system will be root x meter. So the magnitude of position vector of center of mass of the system will be root x meter. The value of x is equal to. तो अब इसको देखो आप यहाँ पे आप इसके कोऑर्डिनेट्स पता कर सकते हो, फिर center of mass का कोऑर्डिनेट आ जाएगा, फिर आप क्या करोगे उसका डिस्टेंस पता करने की कोशिश करोगे, तो वो प्रोसेस थोड़ा सा लंबा हो जाता है, इसीलिए हम यहाँ पे रिडक्शन मेथड को यूज़ करेंगे। हमारे पास पहले तो देखो हमें पोजीशन वेक्टर पता करना है, उससे पहले हम फील लेने की कोशिश करते हैं हमारा center of mass कहाँ होगा।
ये मास और ये मास है, इन दोनों को रिड्यूस कर दो, उन दोनों के एग्जैक्टली सेंटर में हमारे पास एक नया मास आ जाएगा टू एम, और इसको हम काट देंगे। तो हम वही कर लेते हैं। देखो यहाँ पर मैं इसको हटा देता हूँ, इसको हटा देता हूँ, यहाँ इन दोनों के सेंटर में यहाँ पर टू एम इस तरीके से रख देता हूँ। ऑलराइट, अब ये एक हमारे पास लाइन आ गई है। अच्छा, हमारे पास ये एंगल थोड़ा टेढ़ा बन गया, लेकिन अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से इन दोनों को ज्वाइन करते हुए एक लाइन बनाऊँ तो ये भी 90 डिग्री आएगा, ये भी 90 डिग्री आएगा, ये आ जाएगा हमारे पास 45 डिग्री, ये आ जाएगा हमारे पास 45 डिग्री। सिमेट्री से हम इस तरीके से देख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पर center of mass कहाँ होगा? यहाँ पर center of mass देखो एम और टू एम है, तो इस लेंथ को हम मास के ऑपोजिट रेशियो में डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ से हमारे पास सीधे सीधे center of mass यहीं कहाँ ही आ जाएगा center of mass, और मैं एक्चुअली ये वाली लेंथ पता कर सकता हूँ ये लेंथ कितनी है, तो आपको वही तो पता करना है। तो अब सिंपल हो चुका है सवाल, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है x is equal to two. कैसे आया देखो, यहाँ पर पहले तो हमें ये टोटल लेंथ बता दो कोई कितनी है। यहाँ पर था हमारे पास m, यहाँ से यहाँ पर हमारे पास रखा हुआ है टू एम। क्या मुझे ये टोटल लेंथ पता है? देखो ये वाली लेंथ थी थ्री और ये है थ्री का cos forty five degree. Cos forty five degree होता है वन बाई रूट टू, तो ये वाली टोटल लेंथ है हमारे पास three divided by root two metre. अच्छा, उसको आप इस तरीके से, अब यहाँ पर हमारे पास center of mass होगा ना, तो हमें ये वाली लेंथ पता करनी है। This length, this is let say R one, मैं क्या लिख सकता हूँ, R one is equal to M two upon M one plus M two times R. Value रखो, एम टू की वैल्यू कितनी है, यहाँ से उस ऑपोजिट साइड में हम देख रहे होंगे ना, तो ये हो जाता है हमारे पास two M divided by M plus two M into three upon root two. यहाँ से इसकी जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है two by three into three by root two. यहाँ से ये कट जाता है, इसकी वैल्यू आ जाती है सिर्फ रूट टू। तो हमसे पूछा था कि जो मैग्नीट्यूड आता है वो रूट एक्स के बराबर आता है, तो यहाँ पे रूट टू आ गया है, यानी कि x is equal to two is our correct answer. Symmetrical bodies, और symmetrical bodies में भी हमारे पास जब यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ये बहुत ज़रूरी है, तो centre of mass lies at the geometrical centre. Geometrical centre यानी कि अगर हमारे पास ये केस है तो इसका center of mass कहाँ पर आ जाएगा, हमारे पास center of mass आ जाएगा यहाँ पर, एकदम उसका जो ज्योमेट्रिकल सेंटर है वो स्फीयर का है, अगर ये सर्कल है तो उसके सेंटर ही आ जाएगा। अगर हमारे पास यहाँ पर ये रॉड है तो इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर कहाँ आ जाता है, यहाँ पर हमारे पास center of mass आ जाएगा। इस ट्राइंगल की अगर मैं बात करूँ तो इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर कहाँ पे आता है, एक्चुअली होता है हमारा सेंट्रॉइड। आप इस तरीके से सेंट्रॉइड बना भी सकते हो यहाँ पर, This will be our center of mass, center of mass, center of mass, this will be center of mass. लेकिन ये हमारे पास यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, है ना। तो यहाँ पे हम center of mass नहीं पता कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो अलग अलग मास हो सकता है, ये बहुत हैवी रेड डॉट्स हों, तो this is not uniform, not uniform mass distribution. तो इसके center of mass के बारे में हम कोई कमेंट नहीं कर सकते। और बहुत ही सिंपल सी चीज़ थी, लेकिन इस पर बेस्ड क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं वो हम देख लेते हैं। हमारे पास the position vector of the centre of mass R centre of mass of an asymmetric uniform bar of negligible area of cross section shown in the figure is. Asymmetric क्यों लिखा है इसको? क्योंकि ये सिमेट्रिक नहीं है, लेकिन यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पर, ठीक है। यूनिफॉर्म बार हमें लिखा हुआ है। तो अब इसको आप किस तरीके से करोगे? तो यहाँ पर समझने वाली चीज़ ये है कि यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन है तो इसकी कुछ लीनियर मास डेंसिटी होगी, उसको मैं लिख देता हूँ lambda is equal to mass per unit length. तो मैं किसी भी लेंथ के लिए मास की वैल्यू लिख जाऊंगा, mass is equal to lambda times L. अब देखो इसकी लेंथ कितनी है, थ्री एल से लेकर के टू एल, बेसिकली ये एल लेंथ है। तो अगर इसका मास है एम, तो ये वाली जो लेंथ है इसका मास भी कितना हो जाएगा एम, क्योंकि इसकी भी ओवरऑल आप लेंथ देखोगे तो वो भी एल के बराबर है, तो ये भी मास एम हो जाता है। और इसकी जो मास हो जाएगी वो कितना हो जाएगा, देखो ये टू एल के बराबर है, तो इसका मास हो जाएगा टू एम। ओके, अभी जो मास है वो कहाँ पे रखे हुए हैं, सबके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे। तो इस पूरी का तो हमें सेंटर नहीं पता कहाँ पर है, वो तो क्वेश्चन में हमें पता करना है। लेकिन अगर मैं इस पार्ट को देखूँ तो ये जो टू एम रखा हुआ है वो एक्चुअली उसके सेंटर पे यहाँ पर कहीं रखा होगा। अगर मैं इस वाले को देखूँ तो इसका center of mass यहाँ कहीं पे होगा, इस जगह पे। और अगर मैं इसको देखूँ तो इसका center of mass कहाँ पर होगा, यहाँ पर, इस जगह पे हमारे पास। तो अब हमारे पास ये जो अजीब सी रॉड थी हमने उसको ब्रेक डाउन कर लिया है। इस तरीके से हमारे पास तीन मास रखे हुए हैं, तीनों के मास हमें पता चल चुके हैं, हमारे पास ओरिजिन है, उनके कोऑर्डिनेट्स भी हैं। अब हमें पोजीशन वेक्टर बताना है center of mass का। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इतने अच्छे अच्छे ऑप्शन है, किसी में भी एक्स की वैल्यू देखो रिपीट नहीं हो रही है, तो मैं सिर्फ एक्स सी एम पता कर लूँ तो मेरे को अपना ऑप्शन एक्चुअली मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक्स सी एम पता करूँगा, मैं डायरेक्टली लिखूंगा, बार बार फॉर्मूला नहीं लिखूंगा। एक्स center of mass, देखो इस मास को मान लो मैं लेता हूँ तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू है एल, दिया जाता है L into two M plus इस सेंटर, इस मास के लिए हमारे पास जो कोऑर्डिनेट है वो है टू एल, तो आ जाता है two L into M plus इस वाले मास के लिए हमारे पास जो लेंथ है वो actually two point five L है, तो वो आ जाता है two point five L into M.
डिवाइड करेंगे हम इसको टोटल मास से। टोटल मास कितना है हमारे पास, फोर एम। यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाती है two L plus two L plus two point five L divided by four which is equal to four five six six point five L divided by four. अब इसी को हम क्या लिख सकते हैं, six point five divided by four है तो इसको आप लिख सकते हो thirteen divided by eight L, thirteen divided by eight L, यानी कि option number B is our correct answer. आपको वाई पता करने की ज़रूरत नहीं है, एक्स में हमारे पास एक ही आ रहा है। अच्छा, मान लो हमारे पास वाई center of mass आप कैलकुलेट करते हो तो उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, वाई सी एम की वैल्यू लेट से आ जाती है फाइव अपॉन एट एल। इसी को वेक्टर फॉर्म में लिखना होगा तो आप कैसे लिखोगे, R C M will be equal to thirteen upon eight L I cap plus five upon eight L J cap. इस तरीके से भी आप इसको लिख सकते हो। The coordinates of center of mass of a uniform flag shaped lamina यानी कि thin flat plate of mass 4 kilogram, the coordinates of the same are shown in the figure are. तो हमें इसका center of mass पता करना है। तो यहाँ पे देखो कोऑर्डिनेट सिस्टम भी हमें दिया हुआ है, तो इसको आप किस तरीके से अप्रोच कर सकते हो। देखो आप इसको या तो इस तरीके से दो मासेस में रिड्यूस कर लो, एक मास हमारा ये हो जाएगा, दूसरा मास हमारे पास ये हो जाएगा। इसका center of mass यहाँ होगा, इसका center of mass यहाँ पर होगा। इन दोनों के मास किस तरीके से आप पता कर सकते हो, तो यहाँ पे हम मास के लिए लिख देंगे mass is equal to sigma times area, है ना। सिग्मा हो जाती है हमारे पास areal mass density, areal mass density. तो टोटल एरिया इसका जितना है उसके प्रोपोर्शनल हो गई। ये एक तरीका हो गया, या फिर आप सिंप्लिसिटी अगर आपको दिख रही है तो आपको इस तरीके से दो पार्ट्स में भी ब्रेक कर सकते हो, आपका जो मर्जी उस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। वीडियो को पॉज करो लेकिन क्वेश्चन को सॉल्व ज़रूर करो। इसका करेक्ट आंसर है सी। सॉल्व करना शुरू करते हैं, हम इसको ब्रेक कर लेंगे। हमारी सिंप्लिसिटी के लिए मैं इसको इस तरीके से ब्रेक करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे देखो ज़ीरो था, ये वन था, फिर ये वन में टू हो गया, ये वन में थ्री हो गया। तो बेसिकली मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं कि ये जो ब्लॉक्स हैं, this is one, this is two, this is three. तो इसका मास, अगर इसका मास एम है तो इसका मास थ्री एम आने वाला है, ये मैं यहाँ पर चेक कर सकता हूँ। और इसका जो center of mass होगा वो यहाँ आ जाएगा, तो this is our three M and this is our M, ठीक, क्योंकि इसका एरिया है और इसका एरिया उसका थ्री टाइम्स है, तो मास हमारे पास तीन गुना हो चुका है।
इसके कोऑर्डिनेट्स मुझे पता है क्या? इसके कोऑर्डिनेट्स मुझे पता है। देखो अगर x में बात करूं तो वो ज़ीरो और वन के बीच में यानी कि पॉइंट फाइव है, तो इसके कोऑर्डिनेट लिखना शुरू करते हैं। ये हो जाएगा point five comma Y coordinate कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक हमारे पास थ्री था तो ये हो जाएगा one point five, point five comma one point five हमारे पास इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आ गए। क्या आप मुझे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बता सकते हो? देखो एक्स कोऑर्डिनेट की अगर मैं बात करूँ तो वो आ जाता है वन और टू के बीचों बीच यानी वन पॉइंट फाइव, ये जाती है value one point five comma Y coordinate की आप इसकी बात करोगे तो वो है टू एंड थ्री के बीचों बीच यानी कि टू पॉइंट फाइव। कई बार ये कोऑर्डिनेट्स लिखने में भी गलती हो जाती है, ध्यान से इसको आपको लिखना है। अब तो सिंपली आप सॉल्व कर सकते हो। अच्छा, अगर मैं सिर्फ एक्स कोऑर्डिनेट पता कर लूँ तो एक्स में सारे ऑप्शन अलग अलग हैं, तो सिर्फ एक्स सी एम पता करने से मुझे अपना करेक्ट आंसर मिल जाएगा। तो मैं सिर्फ एक्स सी एम यहाँ पे लिखूंगा, X C M is equal to M one यानी कि थ्री एम इंटू उसका एक्स कोऑर्डिनेट है point five plus M into one point five divided by three M plus M which is equal to M सारे कट जाएंगे, थ्री इंटू पॉइंट फाइव होता है one point five plus one point five divided by four, इसकी वैल्यू आ जाती है थ्री डिवाइडेड बाई फोर यानी कि point seven five metre. Option number C is our correct answer. The two sheets shown below are made up of same material. Find the center of mass of the shown system. Again यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि सेम मटेरियल की बनी हुई है, इसका मतलब क्या है कि उसकी जो एरियल मास डेंसिटी होगी वो बराबर है। तो हम क्या लिख सकते हैं, mass M is equal to sigma times area, या फिर मैं लिख सकता हूँ मास इज प्रोपोर्शनल टू हमारा एरिया। ऑलराइट, अब यहाँ पे हमें लेंथ, इसकी ये साइड की लेंथ दे रखी है ए, तो ये दे रखा है हमारे पास ए है क्या है, इसका रेडियस मेरे पास आ जाता है ए बाई टू। अब आपको इसका एक्स center of mass और वाई center of mass पता करना है। वाई center of mass मैं ऐसे ही बता सकता हूँ। देखो हमारे पास इसका जो भी center of mass होगा वो इसके यहाँ पर होगा सेंटर पे, इसका जो भी center of mass होगा वो भी यहाँ पर होगा, तो इन दोनों का center of mass इस लाइन को ज्वाइन करती हुई लाइन पे होगा। तो इसकी जो वाई center of mass की वैल्यू आने वाली है वो आ जाती है ए बाई टू, ये तो हम देख के ही बता सकते हैं। Y C M is equal to A by two, ये मैंने बता दिया सिमेट्री को देखते। अच्छा, इसका यहाँ पर जो भी मास है वो आप निकालना और यहाँ पर आ जाती है हमारे पास कुछ वैल्यू। इन दोनों में से किसका मास ज़्यादा होने वाला है? देखो इसका एरिया, इसमें एरिया में ये पार्ट्स एक्स्ट्रा हैं तो हमारे पास इसका मास ज़्यादा है, तो center of mass थोड़ा सा इधर आएगा, कहीं यहाँ पर कहीं हमारे पास center of mass आने वाला है। तो एक और चीज़ मैं बता सकता हूँ यहाँ पर कि एक्स center of mass की जो वैल्यू है वो ए से बड़ी होगी, क्योंकि ये वाला लेंथ जो है ये भी ए के बराबर है। तो अगर आपको इस इंफॉर्मेशन से ही कोई करेक्ट ऑप्शन मिल जाए क्वेश्चन में तो मार्क करके आप आगे बढ़ सकते हो। यहाँ पर इसीलिए मैंने ऑप्शन नहीं दिए। अब आपको वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है।
सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमारे पास इसका जो मास होगा, ये टोटल मास, इसके मास की वैल्यू क्या हो जाएगी, mass is equal to let say इसकी वैल्यू हो जाती है हम sigma into pi A by two का स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू हो जाती है sigma pi upon four A square. इसको मैं बोल देता हूँ मास ऑफ डिस्क, इसको मैं बोल देता हूँ मास ऑफ स्क्वायर। उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी सिग्मा इंटू उसका एरिया कितना है, ए स्क्वायर, है ना। तो ये सिग्मा ए स्क्वायर है, ये sigma A square into pi by four है। अच्छा, पाई बाई फोर की वैल्यू आप देखोगे three point one four upon four, तो ये बेसिकली वन से छोटी है। तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि मास ऑफ डिस्क है ना, mass of disc is less than mass of the square. कोई बात नहीं, हमें अब कैलकुलेशंस करनी है। तो हम एक्स सी एम पता करना चाहते हैं। X centre of mass will be equal to, इस मास के लिए एक्स की वैल्यू कितनी है, ए बाय टू ना, तो मैं लिख दूंगा A by two multiplied by sigma A square into pi divided by four plus इस वाले मास के लिए मैं क्या लिख सकता हूँ, इसका मास आया है sigma A square into distance कितना है, ये है थ्री ए बाई टू, क्योंकि ये यहाँ से यहाँ तक ए था, फिर यहाँ से यहाँ तक ए बाई टू था, इसकी वैल्यू आ जाती है plus sigma A square into three A by two. Divide आप इसको कर दो, टोटल मास है, टोटल मास कितना है, sigma pi upon four A square plus sigma A square. यहाँ पे आप देखोगे sigma A square, sigma A square, sigma A square, sigma A square सब कैंसिल आउट हो जाते हैं। हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है pi divided by eight plus three divided by two upon pi divided by four plus one times A. अब यहाँ पर आपको इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाती है, this will be equal to pi plus four into three is are twelve divided by eight upon pi plus four, pi plus four divided by four. इस तरीके से कट जाएगा, हमारे पास बचता है यहाँ पे टू, तो इसकी वैल्यू आ जाती है pi plus twelve divided by two pi plus eight. ये आ गया हमारे पास एक्स center of mass, उसकी वैल्यू यहाँ कहीं होगी। तो हमने ये देखा था ए से बड़ी आती है, तो इसकी वैल्यू क्या ए से बड़ी है, आप उसको चेक भी कर सकते हो। ये आ जाता है अप्रॉक्सीमेटली कितना है, इसको सॉल्व करो, ये आ जाता है twelve plus three point one four यानी कि फिफ्टीन पॉइंट वन फोर, ये आ जाता है फिफ्टीन पॉइंट वन फोर। नीचे डिनोमिनेटर में हमारे पास क्या आ रहा है, three point one four into two कितना हो जाता है, six point two eight plus eight, eight और सिक्स मिल करके कितना हो जाता है, एट और सिक्स मिल करके हो जाता है seven seven fourteen, fourteen point two eight, this is equal to fourteen point two eight which is more than one. तो हमने ये यहाँ पे प्रेडिक्ट भी कर दिया था, this is more than one. अच्छा, इसमें ए लगाना तो मैं भूल ही गया, इसमें ए लगेगा यहाँ पर, इसमें लगेगा यहाँ पर ए, तो इसकी वैल्यू आ जाती है दिस इज इतने times a which is more than. तो ये हम पहले प्रेडिक्ट भी कर चुके थे। अभी तक हम जितना भी center of mass पढ़े थे वो एक छोटे छोटे पार्टिकल्स के लिए था, लेकिन मान लो हमारे पास इस तरीके से एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट आ गई और जो सिमेट्रिक भी नहीं है, तो अब हम इसका center of mass किस तरीके से पता कर सकते हैं। तो इसका पहला तरीका हो गया कि आप मान लो ये बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर के बनी हुई है। ऐसे केस में हमारा जो center of mass आ जाता, मान लो मैं उसके एक्स कोऑर्डिनेट की बस बात करता तो मैं क्या लिखता, एक्स center of mass की वैल्यू हो जाती summation of M I X I divided by summation of M I, है ना। ये हम फॉर्मूला ऑलरेडी देख चुके हैं। लेकिन जब वो नंबर बहुत बड़ा हो जाता है और ये मास छोटे छोटे होते चले जाएंगे, आप जितने ज़्यादा उसको टुकड़ों में बांट दोगे तो हमारे पास वो मास छोटे होते चले जाएंगे और वो नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अब यही चीज़ हमारे पास बन जाती है, this will change into integral D M times X divided by integral of D M. ये डी एम क्या चीज़ है, मान लो मैंने यहाँ पर कोई छोटा सा इस तरीके से एलिमेंट लिया तो उसका जो भी मास होगा वो छोटा सा है तो डी एम उसका मास हो जाएगा और उसका कुछ पोजीशन वेक्टर होगा इस तरीके से ना, यहाँ पर ये, तो ये इस तरीके से, और इसका कुछ एक्स कोऑर्डिनेट होगा हमारे पास, है ना, ये हो जाता है हमारे लिए एक्स। तो ऐसे मैं मान लो यहाँ का कोई पार्टिकल लूँगा तो उसके लिए उसका एक्स कोऑर्डिनेट ये वाला आ जाएगा और उसका मास होगा। हो सकता है यहाँ पर मास डेंसिटी कुछ और हो, यहाँ पर मास डेंसिटी कुछ और हो, एक्स का फंक्शन हो सकता है। तो इस तरीके से हमारे पास हर जगह का मास भी अलग हो जाएगा, उसका एक्स कोऑर्डिनेट भी अलग हो जाएगा। सभी को ऐड करते जाओ, इनफाइनाइटली छोटे छोटे पार्टिकल्स इनफाइनाइट होते हैं उनको ऐड करते हैं तो उसको बेसिकली इंटीग्रेशन का प्रोसेस बोलते हैं, इसलिए हमारे पास ये फॉर्मूला आ जाता है। तो यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें देखनी होती हैं। सबसे पहली चीज़ कि अगर हमारे पास वन डायमेंशनल बात अगर हम कर रहे हैं तो हमारे पास जो छोटा सा मास होता है उसको हम क्या लिखते हैं, हमारे पास डी एम की वैल्यू आ जाती है लेमडा टाइम्स डी एक्स। किस तरीके से ये बात हो रही है, देखो उसका एक एग्जांपल बता देता हूँ। मान लो हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से रॉड है और इस रॉड का हम इस जगह को बोल देते हैं this is let say x is equal to zero, और ये एक यूनिफॉर्म रॉड नहीं है। पहली बात तो ये समझो, अगर ये यूनिफॉर्म रॉड होती यानी इसकी सभी जगह लीनियर मास डेंसिटी एक जैसी होती तो फिर तो हम इसका सिमेट्री से बता देते इसका center of mass ये रहा एल बाई टू पर। तो ये यूनिफॉर्म मास डेंसिटी वाली रॉड नहीं है, तो हमें कहीं पे वो इन्फॉर्मेशन भी लिखनी चाहिए। तो मैं लिख दूंगा इसके लिए लेमडा की जो वैल्यू है वो है एक्स टाइम्स लेमडा नॉट।
अलग अलग एक्स पर हमारे पास अलग अलग वैल्यू रखूँगा तो इस जगह पे लीनियर मास डेंसिटी कुछ और होगी, यहाँ पर लीनियर मास डेंसिटी कुछ और होगी। तो बेसिकली मैं यहाँ से लेट से मैं यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर जाता हूँ और यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट इस तरीके से कंसिडर करता हूँ जो होता है डी एक्स। तो इस केस में मैं जो छोटा सा मास बोलूँगा वो डी एम की वैल्यू कितनी हो जाती है, उसकी जो लेमडा है multiplied by length d x, है ना, lambda into d x. Lambda की वैल्यू हमें एक्स का फंक्शन दी हुई है और यूजुअली ऐसा ही होगा। अगर ये कांस्टेंट होती तो हमारे पास डायरेक्टली यहाँ पर एल बाई टू पर center of mass आ जाता, तो वो नहीं आया, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या आ जाती है, lambda naught x d x. इस तरीके से हम कैलकुलेशंस करते हैं। अगर हमारे पास लीनियर ऑब्जेक्ट नहीं होती, मान लो हमारे पास टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होती, तो हम डी एम किसको बोलते हैं, उस केस में हम डी एम बोलते हैं सिग्मा टाइम्स डी ए। छोटे छोटे एरिया हमको कंसिडर करने होते हैं, वो डिपेंडिंग अपॉन जो सिचुएशन होती है उस तरीके से किया जाता है। और अगर हमारे पास थ्री डायमेंशनल बात होती तो हम डी एम लिखते हैं, वो जाता है डेंसिटी इंटू डी वी, छोटा सा वहाँ पर हम वॉल्यूम कंसिडर करते हैं। ये कुछ बेसिक चीज़ें, लेकिन यूजुअली हमें इंटीग्रेशन करना नहीं होता, हम डायरेक्टली उनके रिजल्ट्स को अभी देख लेंगे, लेकिन इसको ज़रूर हम अभी सॉल्व करेंगे ताकि आपको पता चल जाए। तो देखो यहाँ पर हमारे पास एक्स center of mass अगर मुझे पता करना है तो अब मैं सीधे सीधे ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगाने वाला हूँ। इसकी वैल्यू आ जाएगी इंटीग्रल ऑफ डी एम की वैल्यू आ जाती है lambda naught x d x, ये हमने डी एम रख दिया, मल्टीप्लाई उसको एक्स से भी करना है, है ना, ये तो अभी सिर्फ डी एम था, उसको एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, multiplied by x divided by integral of d m. D M की वैल्यू कितनी है, lambda naught x d x, correct. यहाँ से अब लिमिट्स रख देनी है हमको। लिमिट कितनी रखोगे, limit x is equal to zero से लेकर कैपिटल एल तक। पहले तो यहाँ पे जो जो कांस्टेंट वैल्यू है उनको मैं काट ही सकता हूँ, ये लैम्डा नॉट लैम्डा नॉट इस तरीके से कट जाने वाला है। इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाती है integral of x square d x divided by integral of x d x. इसकी वैल्यू आ जाती है एक्स क्यूब बाई थ्री, और लिमिट रखोगे आप कहाँ से, ज़ीरो से लेकर एल तक, ज़ीरो से लेकर के एल तक, तो ये वाली वैल्यू आ जाती है L cube by three upon नीचे आ जाएगा एल स्क्वायर बाई टू, तो इसकी वैल्यू आ जाती है टू बाई थ्री एल, और यहाँ से टू बाई थ्री एल पर यानी कि इसके पास हमारा यहाँ का ही center of mass आ जाएगा, और आना भी चाहिए क्योंकि इस जगह पे आप लीनियर मास डेंसिटी देखो एक्स के प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पर मास डेंसिटी कम थी, यहाँ पर मास डेंसिटी ज़्यादा है, इधर की रॉड हैवी है, तो इसका center of mass सेंटर में हो भी नहीं सकता, थोड़ा सा इस तरफ वो खिसका हुआ होना भी चाहिए। तो यही हमें continuous mass system होता है। तो इसका एक अच्छा सा सवाल और सॉल्व कर लेते हैं।
A rod of length L has non-uniform linear mass density given by rho x is equal to इतना, where A and B are constants and 0 से x से L जाता है। तो हमारे पास कुछ इस तरीके से रॉड होगी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाती होगी। किसी भी यहाँ से x डिस्टेंस पर हमारे पास एक छोटा सा हमें dm कंसिडर करना होगा। क्या आप बता सकते हो मुझे dm की वैल्यू क्या होगी? dm की वैल्यू हो जाती है लेमडा टाइम्स dx। तो हमारे पास यहाँ पे लेमडा को उन्होंने रो बोल दिया है, जो कि एक्चुअली x का ही फंक्शन है। तो उसकी वैल्यू हो जाती है a plus b x by L का स्क्वायर टाइम्स डी एक्स। इस तरीके से आप यहाँ पर लिख सकते हो। अब आपके पास ये आ गया, आपको सीधे सीधे एक्स सी एम का फॉर्मूला लगा देना, वो होता है इंटीग्रल ऑफ क्या हो जाता है D M into x upon integral of D M. बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन हो चुका है। आप वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमारे पास डी एम ऑलरेडी आ चुका है, वैल्यूज़ खाली हमें रख देनी है। तो यहाँ पर देखो इसकी वैल्यू आती है इंटीग्रल ऑफ, ऊपर वाला जो वैल्यू आ जाती है वो हो जाती है integral of a d x. अच्छा यहाँ पर एक्स और है, हमें उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो वो आ जाता है a x d x plus b x square upon L square times x d x, और इसको भी इंटीग्रेट करना पड़ेगा, बी कांस्टेंट है, एल भी तो कांस्टेंट है, चलो लगा दिया। डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में फिर से इंटीग्रल डी एम है, तो वो integral of a plus b x square upon L times d x. Okay, values रखते जाते हैं सीधे सीधे। ए एक्स डी एक्स, इसकी वैल्यू हो जाएगी a x square by two. Limit रखोगे जीरो से लेकर के एल तक, सब जगह लिमिट है जीरो से एल तक, जीरो से एल तक, जीरो से एल तक। इसकी वैल्यू आ जाने वाली है a L square upon two plus इसकी वैल्यू क्या आ जाएगा, ये है हमारे पास एक्स का क्यूब है ना, टोटल एक्स क्यूब हो गया, तो उसका इंटीग्रल हो जाएगा एक्स की power four divided by four, x की पावर फोर डिवाइडेड बाई फोर यानी कि एल की पावर फोर डिवाइडेड बाई एल का स्क्वायर, और यहाँ पे फोर है, बी है, इस तरीके से डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में हमारे पास वैल्यू क्या आने वाली है, यहाँ पर ए डी एक्स, तो वो हो जाता है हमारे पास ए एल प्लस, अच्छा यहाँ पे हमारे पास एल स्क्वायर है ना, ये b upon x square L square था, तो इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, बी अपॉन एल स्क्वायर तो कांस्टेंट है, अंदर था x square, x square d x का हो जाता है एक्स क्यूब बाई थ्री, तो वो बन जाता है एल क्यूब बाई थ्री। अब यहाँ पर आप देखोगे हमारे पास सभी जगह से यहाँ से ये कट जाता है, सिर्फ बचता है एल स्क्वायर, यहाँ पर भी ये इस तरीके से कटता है, बचता है सिर्फ एल, है ना। और एल एल यहाँ से कॉमन ले लोगे, ऊपर एल स्क्वायर है तो हमारे पास जो टर्म आ जाती है एल तो बाहर आ जाता है, अंदर क्या चीज़ बचती है, अंदर बचता है हमारे पास A by two plus B by four, है ना, A by two plus B by four, उसको मैं लिख सकता हूँ two A plus B divided by four. Denominator में वैल्यू क्या आ रही है, three A plus B, three A plus B divided by three. तो अब इसको आप करोगे तो हो जाता है थ्री बाई फोर, यहाँ आ जाएगा, फिर टू ए प्लस बी है और थ्री ए प्लस बी है, तो इसका मतलब option number C is our correct answer. कुछ कॉमन वैल्यूज़ देख लेते हैं center of mass की, जो बहुत जगह आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो, इनके डेरिवेशन अभी हम नहीं कर सकते। मान लो हमारे पास इस तरीके से एक आर्क है, आर्क होती है बेसिकली एक वायर को मोड़ मोड़ दिया है, सर्कल का एक छोटा सा टुकड़ा बना हुआ है ये। तो यहाँ पर जो इसका center of mass होगा, पहली बात तो हमारे पास लाइन ऑफ सिमेट्री पे ही कहीं होने वाला है, है ना, और वो यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, इन दोनों के बीच में कहीं पर होगा। तो यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से कहीं यहाँ पर वो center of mass होगा एक्चुअली, और यहाँ पर होगा ना इस तरीके से। और वो वाली जो वैल्यू आती है, वो वाई की जो वैल्यू आती है वो आ जाती है, एक तो वो थीटा पे डिपेंड करेगी, तो ये एंगल अगर हमारे पास थीटा था तो ये वाली साइड हो जाती है थीटा बाई टू, ये वाली साइड भी हो जाती है थीटा बाई टू। वाई की वैल्यू आ जाती है R sine of theta by two upon theta by two. अब इसी का एक स्पेशल केस कि अगर हमने थीटा की वैल्यू टोटल कर दी पाई, यानी कि वो हमारे पास इस तरीके से सेमी सर्कुलर रिंग बन गई है, तो हमारे पास इस केस में देखो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, थीटा की जगह आप रख दो पाई, तो ये हो जाता है sine of pi by two, यानी कि sine ninety degree which is equal to one, और नीचे है पाई बाई टू, तो ये हो जाता है टू आर अपॉन पाई, है ना, तो ये आ जाता है टू आर अपॉन पाई। ये एक स्पेशल केस है, आपको ये याद होना चाहिए। यहाँ से हमारे पास इस तरीके से कुछ ऊपर वाई center of mass इसे बोल सकते हो, this is Y centre of mass, इस तरीके से आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, हमारे पास होता है सेक्टर। सेक्टर बेसिकली डिस्क में हमने वही चीज़ कर दी, उसको काट दिया। यहाँ पर भी जो हमारे पास center of mass होगा वो यहाँ से कुछ वाई डिस्टेंस पर होगा, इस तरीके से वाई, और वाई सी एम की वैल्यू यहाँ से आ जाती है Y C M is equal to R sine of theta by two, और डिनोमिनेटर में भी वहाँ पर पहले क्या था, अभी हमने देखा था थीटा बाई टू, यहाँ पर वैल्यू हो जाती है three theta divided by four. Again इसका एक स्पेशल केस ले लो, थीटा की वैल्यू कर दो पाई, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाता है फिर से पाई बाई टू, यानी कि साइन नाइन्टी ये वाली वैल्यू हो जाती है वन, और ये आप कर दोगे पाई तो ये four R upon three pi हो जाता है। तो यहाँ पर वाई की वैल्यू हो जाती है four R upon three pi. इसी का एक स्पेशल केस हो गया, यहाँ पर हमारे पास center of mass इस तरीके से आ जाता है। अच्छा, इसका एक और स्पेशल केस देख लो, यहाँ पर अगर मान लो हम थीटा की वैल्यू टू पाई कर दें तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, फॉर्मूले में रखो यहाँ पर टू पाई, तो ये टू पाई अपॉन टू यानी कि sine of one eighty which is equal to zero. तो यहाँ पर जब हमारे पास कंप्लीट इस तरीके से डिस्क होती है तो center of mass की वैल्यू जीरो आती है, यानी कि वहीं ओरिजिन पे आ जाता है। होना भी चाहिए क्योंकि अब हमारे पास सिमेट्रिकली पूरी डिस्क आ चुकी है, तो जो ओरिजिन है बेसिकली जो सेंटर है वहीं पर हमारा center of mass भी आ जाएगा। तो ये भी आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास ट्राइंगल आ जाता है। ट्राइंगल अगर हमारे पास इस तरीके से सिमेट्रिक सा ट्राइंगल है तो देखो इसका जो center of mass होगा वो होता है इसके इस तरीके से जो सेंट्रॉइड आता है ज्योमेट्रिकल सेंटर उस पर, और कैलकुलेशंस करोगे आप तो ये जो y की वैल्यू होती है वो हो जाती है h divided by three. h क्या है हमारे पास, ये वाली जो टोटल हाइट होती है h, इस तरीके से। अगर आपसे ऊपर की तरफ से यहाँ से भी कई बार पूछ लिया जाता है तो वो वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, अगर ये h बाई थ्री थी तो ये वाली कितनी हो जाती है हमारे पास टू एच बाई थ्री। तो मैं उसको भी ड्रॉ करूँगा। यहाँ पर आपसे ये भी पूछा जा सकता है this will be equal to two h divided by three and this will be हमारी h divided by three. Triangle में इस तरीके से भी चीज़ें कर दी जाती हैं। अच्छा, जैसे मान लो हमारे पास ये एक ट्राइंगल है, अब इसका center of mass पता करना है, ये सिमेट्रिक नहीं है तो किस तरीके से अप्रोच किया जाएगा इसको। पहले तो देखो इसका जो भी center of mass होगा ना वो इस लाइन पर होगा, जो यहाँ से ये वाली लेंथ होगी। अगर ये टोटल लेंथ थी ए तो ये वाली लेंथ हो जाती है टू बाई थ्री, ये हो जाती है वन बाई थ्री। तो यहाँ पर हम इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ये ये वाली लेंथ हो जाएगी हमारी टू ए बाई थ्री, ये वाली लेंथ हो जाएगी ए बाई थ्री। सिमिलरली यहाँ पर देखो हमारे पास वाई डायरेक्शन में अगर मैं बात करूँ, center of mass इसके मिड पॉइंट पे तो नहीं हो सकता, उसे थोड़ा नीचे की तरफ ही होगा। अगेन यहाँ पर इस तरीके से मैं लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ। अब ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी टू बी बाई थ्री, और ये वाली लेंथ हो जाएगी हमारे पास बी बाई थ्री। अब कोऑर्डिनेट सिस्टम में ओरिजिन यहाँ पर बना दो, यहाँ पर बना दो, यहाँ पर बना दो, कहीं भी बना दो, हमें पता करना आना चाहिए किस तरीके से हम निकालते हैं। इसका एक और वेरिएशन देख लो, अगर हमारे पास इस तरीके से एक्सिस और हमसे ये वाली लेंथ दी हुई है तो अब center of mass तो वहीं रहने वाला है, ये वाली जो लेंथ हो जाएगी वो इस लेंथ की वन थर्ड होगी। इस तरीके से भी आप देख सकते हो, किसी भी लाइन के अलोंग अगर अपने पास एक्सिस है इस तरीके से आप चीज़ें चेक कर सकते हो। ऑलराइट, ठीक। और इंपॉर्टेंट चार चीज़ें हमारे पास इस तरीके से, एक हॉलो कोन, एक सॉलिड कोन। इसके रिजल्ट तो एक्चुअली बहुत ही सिंपल है। हमारे पास हॉलो कोन में यहाँ से ऊपर होता है center of mass, solid cone में भी यहाँ से कुछ इस तरीके से होगा। सॉलिड कोन और हॉलो कोन में डिफरेंस किस में होगा, पहले बताओ किस में center of mass ज़्यादा ऊपर होगा।
हॉलो कोन में मास यहाँ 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 पर है। सॉलिड कोन में बहुत सारा मास एक्चुअली अंदर जो थ्री डायमेंशनल स्पेस है एम्प्टी, वहाँ पर भरा हुआ होता है। तो इसमें y की वैल्यू कम होगी, इसमें y की वैल्यू ज़्यादा होती है। तो सॉलिड में हमारे पास ये जो आ जाता है, ये आ जाता है r by four, sorry h by four होता है, h बाई फोर। यहाँ पे वैल्यू होती है h बाई थ्री। एच क्या चीज़ है यहाँ पर, एच आपको पता तो चले, this is our height h. Hemisphere और सॉलिड हेमिस्फीयर, इसमें क्या होगा, देखो हॉलो हेमिस्फीयर अगर हमारे पास है तो इसमें भी अगेन मास ऊपर सरफेस पे, इसमें मास बीच में कुछ ज़्यादा ही भरा रहता है, तो सरफेस से दूर यानी कि center of mass इसमें कम डिस्टेंस पे होगा, इसमें ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा। सेम चीज़ हम यहाँ पर भी देखते हैं, यहाँ पर center of mass पास में होता है, यहाँ पर जो center of mass होता है वो होता है हमारा आर बाई टू पर, यहाँ पर center of mass होता है थ्री आर अपॉन एट पर। ये कुछ वैल्यूज़ हैं स्टैंडर्ड, ये आपको पता होनी चाहिए। cavity का मतलब होता है कि कोई खोखली सी स्पेस हमारे पास बच जाए, तो उस पर बहुत सारे सवाल आते हैं, लेकिन किस तरीके से होते हैं देखो। पहले हम समझते हैं, मान लो हमारे पास ये लड़की यहाँ पे खड़ी हुई थी और फिर वो यहाँ से जंप कर जाती है। तो जब तक ये यहाँ पे खड़ी हुई थी तो इसका और इसका जो मास है, दोनों का मान लो मास एम है, तो center of mass दोनों के सेंटर में यहाँ पर कहीं रहा होगा। फिर ये इस तरफ कूद गई, तो अब इस सिस्टम में तो यही बची, लड़की तो बची नहीं, तो center of mass इस तरफ शिफ्ट हो जाता है, है ना, हम इस चीज़ को समझते हैं। लेकिन मैथमेटिकली इसको समझने का एक और तरीका हो सकता है। आप बोलो कि यार तुम यहीं रहो, तुम यहाँ से मत कूदो, हम एक काम करते हैं, हम और नेगेटिव मास की लड़की एम को यहाँ पर कुदा देते हैं। अब ये नेगेटिव मास रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करता हमारी दुनिया में, लेकिन कॉन्सेप्चुअली यहाँ पर अगर मैं मास की वैल्यू पूछूँ तो यहाँ पे m plus minus m total mass यहाँ पर ज़ीरो है। कई बार हम इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करते हैं, अगर हमें मास हटाना होता है तो हम उसको हटाते नहीं हैं, बल्कि हम नेगेटिव मास वहाँ पर ऐड कर देते हैं और मैथमेटिकली फिर हमारे पास दोनों चीज़ें इक्वल हो जाती हैं। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमारे पास इस तरीके से डिस्क हो गया, आपने ऐसे क्वेश्चंस देखे होंगे। इसको हम किस तरीके से आ, समझते हैं कि यहाँ पर हमारे पास मान लो कंप्लीट इस तरीके से एक डिस्क थी, तो उसका center of mass यहाँ कहीं आ जाता है। उसके बाद हम इसमें नेगेटिव मास की, इतनी बड़े मास को नेगेटिव मास डेंसिटी वाला आप कुछ इस तरीके से लो और उसको ऐड कर दो। तो अब मेरे पास पॉजिटिव मास यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड था, नेगेटिव मास यहाँ पर था, इन दोनों का center of mass आप देखोगे तो इन दोनों के बीच में नहीं आएगा आपके पास, ये नेगेटिव मास है। तो एक्चुअली यहाँ पर भी center of mass इधर शिफ्ट हुआ था, यहाँ पर भी center of mass इधर शिफ्ट होगा। और इस डायग्राम में देख भी सकते हो, center of mass अगर कंप्लीट डिस्क होती तो यहाँ होता, हमने बीच में से मास निकाल के फेंक दिया, इसका मतलब center of mass इधर कहीं यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। तो इस पर बेस भी क्वेश्चंस आते हैं। क्वेश्चंस कैसे आएंगे, हो सकता है ये डिस्क हो या हो सकता है आपको स्फीयर बोल दिया जाए कि एक स्फीयर था, स्फीयर में से एक छोटा स्फीयर निकाल दिया। क्वेश्चंस बहुत तरीके के बनाए जा सकते हैं, कॉन्सेप्ट सेम रहता है।
A circular disc of radius r is removed from the bigger circular disc of radius 2r such that the circumference of the disc coincide. The center of mass of the new disc is alpha r from the center of the bigger disc. The value of alpha is, पहली चीज़ तो ये हमारे पास यहाँ पर अल्फा है, किसने कर दी ये गलती, शायद वो मैं ही हूँ, कोई बात नहीं। अच्छा यहाँ पर बताओ हमारे पास center of mass कहाँ जाएगा? अगर हमारे पास इस तरीके से कंप्लीट डिस्क थी तो center of mass सिमेट्री के हिसाब से यहाँ पर होता, फिर हमने ये वाला पार्ट निकाल के बाहर फेंक दिया, बेसिकली हमने यहाँ पर एक नेगेटिव मास को ऐड कर दिया, तो center of mass इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो ये समझो कि center of mass यहाँ पर आने वाला है इस तरीके से, और वो जो अमाउंट शिफ्ट हुआ है उसको बोला गया है it is alpha times R. अब आपको बताना है अल्फा की वैल्यू कितनी है, तो उसके लिए हमारे पास एक मास एम मानो, दूसरा मास मानना पड़ेगा आपको सम नेगेटिव मास। तो यहाँ पर आ, हमें देखो समझना क्या पड़ेगा, अगर इसकी मास डेंसिटी लेट से सिग्मा है तो ये जो नेगेटिव मास हम ऐड करते हैं उसकी डेंसिटी माइनस सिग्मा ही होनी चाहिए, तभी दोनों मिल करके ज़ीरो होते हैं, राइट। ये कैसा बन गया ना, ऐसे आँख है, यहाँ पर मुंह है, ऐसे कुछ, तो ये ओ I am an artist now. Alright, तो इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमारे पास हम अज्यूम करेंगे इस तरीके से एक बड़ी सी डिस्क थी और यहाँ पर इस तरीके से ऐसे एक आप यहाँ पे मान सकते हो, इसका मास कितना हो जाएगा, मास की वैल्यू हो जाएगी एरिया इंटू सिग्मा। एरिया की वैल्यू होती है R square, pi R square, इसको मैं लिख सकता हूँ पाई सिग्मा आर स्क्वायर. उसका रेडियस कितना है, अरे उसका रेडियस है टू आर, तो टू आर का स्क्वायर करना पड़ेगा। साथ में हमने नेगेटिव मास इस तरीके से ऐड किया, इसका जो मास होगा वो कितना हो जाएगा, वो होगा हमारा एरिया इंटू माइनस का sigma, which is equal to minus sigma pi R square. इसका रेडियस are ही है। अब आपके पास दो मास आ चुके हैं, दोनों कहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड है वो भी आपको पता है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, करो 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 करो। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो हमें सॉल्व करने के लिए एक्स center of mass चाहिए, एक्स center of mass, उसके लिए हमें पहले तो कोऑर्डिनेट सिस्टम चाहिए। मैंने गलती कर दी, यहाँ मैंने पहले ही लाइनें खींच रखी थी, उससे आपको हिंट मिल जाएगी कि भाई इसे जीरो कॉमा जीरो हमें मानना है, तो इसे जीरो कॉमा जीरो मानना है। अच्छा मैं यहाँ पे इस छोटू एम को मैं लिख दूंगा कैपिटल एम, क्योंकि वो बड़ी वाली डिस्क है, कन्फ्यूजन ना हो। तो बड़ी वाली डिस्क का जो कोऑर्डिनेट है वो ज़ीरो है, और उसमें हमने ऐड किया है छोटा वाला मास जो माइनस एम है, उसका कोऑर्डिनेट कितना है, देखो यहाँ से यहाँ तक था टू आर, ये वाला डिस्टेंस है आर इंटू आर, डिवाइड करेंगे हम इसे एम प्लस माइनस एम से, है ना। वैल्यूज़ रखना शुरू करते हैं, इसकी वैल्यू आ जाती है, कैपिटल एम की वैल्यू थी sigma pi four R square, लिख दो sigma pi four R square plus minus sigma pi R square divided by M की वैल्यू, अच्छा मल्टीप्लाई भी तो करना है, मास को मल्टीप्लाई किया ज़ीरो से तो ये वाली वैल्यू तो ज़ीरो ही हो जाती है, okay my bad, multiplied by ये माइनस एम लिख दिया मैंने, मल्टीप्लाई करूँगा इसको आर से और डिवाइड कर दूंगा, नीचे दोनों मास को ऐड कर देना है तो आ जाता है sigma pi four R square minus sigma pi R square. आप देखोगे सारे sigma pi sigma pi sigma pi इस तरीके से कट जाते हैं, सारे आर स्क्वायर ये वाले भी कट जाते हैं, ऊपर हमारे पास बचता है सिर्फ माइनस का आर, नीचे डिनोमिनेटर में बचता है four minus one which is equal to minus one by three R. तो यहाँ से जो ये डिस्टेंस है वो हो जाता है one by three times R, है ना। अगर ये ज़ीरो था तो ये नेगेटिव में है, इसलिए यहाँ पे हमारे पास माइनस वैल्यू आई है। हमारे पास अल्फा की जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है one by three. Option number B is our correct answer. हमारे पास center of mass का फॉर्मूला होता है position of centre of mass is equal to M one R one plus M two R two plus plus जितने भी आते हैं ऐड करते हैं divided by M one plus M two. ये हमें फॉर्मूला पता है। अच्छा, अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर दूं with respect to time t, तो जितने भी पोजीशन वेक्टर है ना वो एक्चुअली वेलोसिटी वेक्टर में बदल जाते हैं। तो ये एम वन आर वन का डिफ्रेंशिएट करके एम वन वी वन बन जाता है, सिमिलरली ये बन जाता है एम टू वी टू, और इस तरीके से आप ऐड करते जा सकते हो। और हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में जो position of centre of mass थी वो एक्चुअली बन जाती है velocity of centre of mass. कैसे बनेगी? D of R upon D T कर दो यहाँ पर, तो बन जाता है velocity of centre of mass. लेकिन हम यही नहीं रुकते, इसको एक और बार डिफ्रेंशिएट कर देते हैं तो अब हमें मिल जाता है acceleration of centre of mass. इस तरीके से सिमिलर फॉर्मूला, इसमें कुछ नया नहीं है, लेकिन यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें देखने वाली हैं। जैसे पहली चीज़ जो हम समझेंगे कि अगर हम यहाँ से किसी पार्टिकल को थोड़ा सा डिस्प्लेस करते हैं तो center of mass में भी कुछ ना कुछ डिस्प्लेसमेंट आता है, तो उसको हम बोलेंगे displacement of centre of mass. तो उसको आप इस तरीके से लिख सकते हो, delta R centre of mass is equal to, यहाँ पे देखो इसमें चेंज, इसमें चेंज, इसमें चेंज, सभी में चेंज हो जाएगा। अच्छा, मास तो कांस्टेंट होता है, तो यहाँ पे जो चेंज होता है वो पोजीशन वेक्टर में होता है, तो इसको आप लिख सकते हो M one delta R one vector plus M two delta R two vector divided by M one plus M two. अच्छा, प्लस यहाँ पे करते जाओ, जितने भी यहाँ आप ऐड करते जाओ, इस तरीके से हमारे पास एक फॉर्मूला आ जाता है। ओके, इस पर बेस भी डायरेक्ट क्वेश्चन आए। दूसरी चीज़ हम यहाँ पर कुछ समझना चाहते हैं। देखो, अगर मैं ये M one plus M two जितने भी हैं उसको मैं इस तरफ ले आऊँ तो क्या होगा, ये M one plus M two देखो इस तरीके से आ जाएगा हमारे पास, M one plus M two plus जितने भी हैं ऐड कर दो, multiplied by velocity C M will be equal to M one V one plus M two V two plus जितने भी हैं उनको ऐड करते चले जाओ। ये वाली चीज़ क्या है, ये हमारा मास ऑफ सिस्टम है, है ना। ये वाली जो चीज़ है ये हमारे पास velocity of centre of mass है। तो इस चीज़ को, अच्छा इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, this is momentum of particle one, है ना, वेक्टर, प्लस ये है momentum of particle two, plus हमारे पास अलग अलग पार्टिकल के इंडिविजुअल मोमेंटम है, और इसको आप बोलोगे ये हमारे सिस्टम का मोमेंटम है। और सिस्टम का मोमेंटम का निकालने का हमारे पास नया तरीका आ चुका है, mass of system multiplied by velocity of centre of mass. तो इसी को यहाँ लिख देता हूँ मैं, टड़ा टड़ा टड़ा, P of system is equal to P one plus P two plus P three, और यही हो जाता है हमारा mass of system multiplied by velocity of centre of mass. Okay, अच्छा अब इसके साथ भी यही चीज़ कर लेते हैं। यहाँ पर M one M two M three इन सभी को दूसरी तरफ ले जाओ, और ये हमारे पास आ जाता है कुछ इस तरफ राइट हैंड साइड पर। देखो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ इसे, M one plus M two plus जितने भी मासेज हैं multiplied by acceleration of centre of mass will be equal to M one A one plus M two A two plus जितने भी हैं ऐड करते चले जाओ, ये सब यहाँ पे वेक्टर क्वांटिटीज हैं। अच्छा, मास इनटू एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, क्या मैं इसको लिख सकता हूँ this is force on particle one, क्योंकि F is equal to M A होता है। तो अगर मैं सिर्फ पार्टिकल ए की बात करूँ तो मैं इसको लिख सकता हूँ this is force on one plus similarly हमारे पास ये आ जाता है फोर्स ऑन टू, ना ये चड्डी को हटाओ यहाँ से, प्लस हमारे पास जितने भी टोटल फोर्सेज हैं उनको हम यहाँ पे ऐड करते चले जाएंगे। और इन सभी फोर्सेस को अगर मैं देखूं तो ये जो बन जाता है ये क्या चीज़ है, M one plus M two plus M three, ये हो जाता है हमारा mass of system S Y S T E M into acceleration of centre of mass is equal to this. अभी हम देख लेंगे ये F one plus F two plus F three, इसको हम क्या बोल देते हैं, net force on the system. तो वो चीज़ें भी हम डिटेल में थोड़ा सा देख लेंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ रिजल्ट हमें मिल जाते हैं और ऑब्वियस से रिजल्ट्स आई हैं, इनसे क्वेश्चंस बहुत तरीके के बनते हैं, तो उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं।
Center of mass का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार इसको लाइक ज़रूर कर देना। ऐसे वीडियो बनाना में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। Colourful Notes का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको चेकआउट ज़रूर करो। लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चैनल को सब्सक्राइब करो, इसको तो करना ही है, साथ में मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब करना है। देखो वहाँ पर क्या मस्ती चल रही है, बिहाइंड द सीन क्या चीज़ें होती है और मैं लाइफ में क्या कर रहा हूँ। आई होप मुझे मज़ा आ रहा हो और आपको भी मज़ा आ रहा हो। और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, प्लीज़ इस क्यू आर कोड को स्कैन करो, कुछ अमाउंट डोनेट करो ताकि मैं और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए बना के ला पाऊँ। तो इसको प्लीज़ स्कैन करो, कुछ अमाउंट डोनेट करो, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।